आतंकी पिछले दस दिनों में छह आतंकी हमलों को अंजाम दे चुके हैं, जिसके जवाब के रूप में भारतीय सेना बड़े पैमाने पर पूरे Jammu Kashmir में ऑपरेशन चला रही है। आतंकियों को घेर कर मारने के लिए भारतीय सेना पूरे Jammu Kashmir में बड़े एक्शन के साथ जुटी हुई है। मकसद साफ है, आतंकियों को जहन्नुम डिपोर्ट करना। भारतीय सेना की राष्ट्रीय राइफल्स पूरे kashmir में बड़े अभियानों को चलाकर आतंकियों को मार गिराने में अब तक कामयाब ही साबित हुई है। लेकिन फिर एक बार एक बड़ा एक्शन करना होगा, एक तगड़ा एक्शन। यह एक्शन इतना जोरदार होगा कि पूरा पाकिस्तान हिल जाए। और इसी मकसद के साथ Poonch में राष्ट्रीय राइफल्स की काउंटर इंसर्जेंसी की एक शाखा Romeo Force अब बड़े अभियान को चला रही है। Romeo Force जो Poonch में बड़े ऑपरेशंस को अंजाम देती है, वो एक बार फिर एक्टिव हो गई है। बड़े पैमाने पर Romeo Force अब अपनी ताकत लगाने वाली है। Jammu Kashmir के Poonch जिले में सुरक्षा बलों के जवानों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ की जानकारी सामने आई थी, जिसके बाद अब Romeo Force एक्शन मोड में आ गई है। इलाके में पेट्रोलिंग कर रही टीम पर आतंकियों ने फायरिंग की थी। पेट्रोलिंग टीम पर फायरिंग की जानकारी मिलते ही मौके पर भारतीय सेना पहुंच गई। जानकारी के मुताबिक Poonch क्षेत्र में दो आतंकवादियों की मौजूदगी की रिपोर्ट के बाद इलाके में अतिरिक्त बल भेजा गया था, जिस पर आतंकियों ने सुरक्षा बल की टीम पर गोलीबारी कर दी। जानकारी के मुताबिक Jammu Kashmir पुलिस के स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप की एक टीम पर घने जंगल वाले इलाके में गोलीबारी की गई। इसके बाद सुरक्षा बलों ने आतंकियों की तलाशी शुरू कर दी और अपना ऑपरेशन तेज कर दिया। अब Poonch के जंगल Romeo Force की घेराबंदी में है। आतंकियों को घेर कर मारने के लिए Romeo Force बड़े अभियान को अंजाम दे रही है। बता दें, Romeo Force के बाद एक बड़ा अनुभव है जो आतंकवादियों को मारने में माहिर है। Jammu Kashmir में स्थायी रूप से तैनात राष्ट्रीय राइफल्स का ही एक हिस्सा है। Romeo Force के लिए सबसे महत्वपूर्ण बात यह है, ये Jammu Kashmir के भूगोल और वहां की चुनौतियों को अच्छे से जानते हैं। इनके पास Jammu Kashmir में एक अत्यधिक प्रभावी खुफिया नेटवर्क है, जो सिग्नल इंटेलिजेंस और मानव खुफिया जैसे विभिन्न माध्यमों से जानकारी हासिल करते हैं। ये अपने संचालन से आतंकवादियों के नेटवर्क को न सिर्फ भेद सकते हैं, बल्कि आतंकवादियों को ठिकाने भी लगा सकते हैं। और अब इसी ताकत का इस्तेमाल कर एक बार फिर Romeo Force आतंकियों को ठिकाने लगाएगी। एक्शन घाटी में जारी है, तस्वीरें सब बयां कर रही हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, bharat tak.